हेलो गाइस, अस्सलाम वालेकुम। Welcome back to my channel. आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी Paneer with white gravy, जिसको हम Nawabi Paneer भी कहते हैं। बहुत ही टेस्टी और आसानी से बन जाने वाली रेसिपी है। तो चलिए शुरू करते हैं। मैंने यहाँ 250 ग्राम Paneer लिया है, दो मीडियम साइज़ की प्याज ली है जिसे मैंने इस तरह से चॉप कर लिया है, पाँच से छः हरी मिर्च ली हैं, एक बड़ा चम्मच लहसुन अदरक का पेस्ट लिया है, दस से बारह काजू लिए हैं, एक बाउल भरकर दही लिया है लगभग सौ ग्राम, आधा बाउल क्रीम ली है। आप चाहें तो दूध के ऊपर की मलाई भी ले सकते हैं, ये करीब पचास ग्राम होगी। अब मैं एक कढ़ाई लूँगी। कढ़ाई में मैं दो से तीन टेबल स्पून ऑयल ऐड करूँगी। जब यह ऑयल हल्का सा गर्म हो जाएगा तब मैं इसमें चॉप की हुई onion ऐड करूँगी। प्याज के साथ में मैं इसमें कटी हुई हरी मिर्च भी ऐड कर दूँगी। अब मैं इसे चलाते हुए सौटे कर लूँगी। हमने गैस की फ्लेम को मीडियम रखना है गाइस। धीरे धीरे इस तरह से चलाते हुए हमने इसे थोड़ी देर फ्राई करना है। बस ये हल्की सी पिंकिश हो जाए, हमें इसे तब तक फ्राई करना है। इसका कलर ज़्यादा डार्क नहीं होना चाहिए। अब मैं इसमें काजू ऐड कर दूंगी। काजू ऐड करने के बाद मैं इसे दो से तीन मिनट तक और सौटे करूंगी। देखिए हमारी प्याज का कलर चेंज हो चुका है। बस अब मैं इसे एक प्लेट में निकाल लूँगी और कुछ देर के लिए ठंडा होने रख दूँगी। ये ठंडी हो चुकी है। अब मैं इसे एक मिक्सर जार में कर लूँगी। हमें इसका एक फ़ाइन पेस्ट बनाना है। मैं इसमें दही ऐड कर दूँगी। एक बाउल भरकर जो हमने दही लिया था हमें इसमें वही ऐड करना है। कढ़ाई में अब मैं ऑयल ऐड कर दूँगी। ये वही कढ़ाई है जिसमें मैंने प्याज फ्राई की थी। हमारा ऑयल गर्म हो चुका है। अब मैं इसमें कुछ गर्म मसाले ऐड कर दूँगी। अब इसके बाद मैं इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड कर दूँगी। अब हमें एक से दो मिनट तक इसे इस तरह से चलाते हुए भून लेना है ताकि इसका कच्चापन ख़त्म हो जाए। अब मैं इसमें पेस्ट ऐड कर दूँगी जो कि हमने साइड में बनाकर रखा था।
ये हमारा प्याज, हरी मिर्च, दही और काजू का पेस्ट है। अब मैं इसे अच्छी तरह से मिक्स कर दूंगी। मैं इसे कंटिन्यू चलाती रहूँगी क्योंकि हमने गैस की फ्लेम हाई कर रखी है, नहीं तो ये बॉटम में चिपक जाएगा। मैं इसे इस तरह से कंटिन्यू चलाते हुए भूनूंगी। अब मैं गैस की फ्लेम लो कर दूंगी और 10 से 15 मिनट तक इसे ढककर कुक करूंगी। अब 15 मिनट के बाद में हम इसे खोल कर देखते हैं। अब मैं इसमें सॉल्ट ऐड करूंगी। मैंने यहाँ आधा चम्मच नमक लिया है और आधा चम्मच ही मैं यहाँ लाल मिर्च पाउडर ऐड करूँगी। मैं इसे अच्छी तरह से मिक्स कर दूँगी। अगर आपको अपने पनीर की ग्रेवी बिल्कुल वाइट रखनी है तो आप ये लाल मिर्च का पाउडर ऐड नहीं करना, ये ऑप्शनल है गाइस। मुझे इसका कलर थोड़ा पिंकिश पसंद है, इसलिए मैंने यहाँ लाल मिर्च पाउडर ऐड किया है। अब मैं इसी तरह से अच्छी तरह इसे चलाते हुए भून लूँगी। देखिए गाइस, इसमें से ऑयल रिलीज़ हो चुका है। ये बहुत ही अच्छी तरह से भुन चुका है। अब मैं इसमें क्रीम ऐड कर दूँगी। मैं इसे अच्छी तरह से मिक्स कर दूँगी। इसी तरह से चलाते हुए मैं इसे बहुत अच्छी तरह से मिक्स कर दूँगी। अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई है तो मेरी वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और मुझे कमेंट में ज़रूर बताना आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी। पाँच मिनट तक मैं इसे ढककर और कुक कर लूँगी। अब पाँच मिनट के बाद में इसकी ग्रेवी एकदम रेडी हो चुकी है। अब मैं इसमें पनीर के पीसेस ऐड कर दूँगी। मैंने यहाँ पनीर को फ्राई नहीं किया था। अगर आपको फ्राई किया हुआ पनीर पसंद है तो आप इसे फ्राई कर सकते हैं। मुझे फ्राई किया हुआ पनीर पसंद नहीं है, इसलिए मैंने यहाँ फ्राई नहीं किया था। अगर आपको ग्रेवी थोड़ी सी लिक्विड ही रखनी है तो आप इसमें दूध ऐड कर सकते हैं। अब मैं इसमें रोस्ट की हुई कसूरी मेथी ऐड कर दूँगी।
मैं इसे हाथों से क्रश करके ऐड करूँगी। इस तरह से कसूरी मेथी की खुशबू बहुत ही ज़्यादा अच्छी आती है। हमारा Nawabi Paneer बनकर एकदम रेडी है। आप मुझे कमेंट में ज़रूर बताना आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। उम्मीद करती हूँ आपको मेरी रेसिपी बहुत पसंद आई होगी। मैं फिर हाज़िर होंगी आपके लिए एक और नए वीडियो के साथ। तब तक अपना ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़। Thanks for watching.